और वहीं हल्द्वानी से विधायक का टिकट किसको मिलेगा, इस पर पहले दिए गए बयानों को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत पलटी मार चुके हैं। जहां एक तरफ पूर्व विधानसभा अध्यक्ष और जागेश्वर विधायक गोविंद सिंह कुंजवाल ने हल्द्वानी विधानसभा में दावेदारी को लेकर सुमित हृदयेश का नाम की पैरवी की है, तो वहीं दूसरी तरफ पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने अपने पूर्व के बयानों से ही पलटी मार ली है। दरअसल हरीश रावत का ये कहना है कि हल्द्वानी विधानसभा में जनता काम के आधार पर जिसको आशीर्वाद देगी, जिसको चुनेगी, जिसको चयनित करेगी, वही चुनाव लड़ा जाएगा। और उनका ये भी कहना है कि पूर्व में यानी पहले उन्होंने नेता दिवंगत नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश के सामाजिक कार्यों को आगे बढ़ाने को लेकर भी बात कही थी, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि सुमित ही उनके कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। उनका कहना है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में जो जिताऊ कैंडिडेट होगा उसे पार्टी टिकट देगी। यानी कांग्रेस से हल्द्वानी में सुमित हृदयेश पहले जो एकमात्र दावेदारी मानी जा रही थी, उस पर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने अब विराम लगा दिया है। यहां तक हरीश रावत का यह भी कहना है कि कुछ बातें बताई नहीं जाती हैं क्योंकि पार्टी में जिताऊ कैंडिडेट को लेकर टिकट का वितरण किया जाता है।
वो ठीक कह रहे हैं। मैंने मैंने ये कहा था कि जब मुझसे पूछा गया कि इंदिरा जी के काम को कौन आगे बढ़ाएगा, मैंने कहा देखो बेटा है सुमित, ये काम करता है, तो सुमित उसका उनके काम को आगे बढ़ाएंगे। तो काम को आगे बढ़ाने का अर्थ चुनाव से नहीं होता, उसका अर्थ होता है जो सामाजिक जीवन के उनके कर्तव्य थे, उन कर्तव्यों को बेटा और बेटी तो आगे बढ़ाते हैं, वही करते हैं आगे। और जब वो कर्तव्य आगे बढ़ाते हैं तो जनता आशीर्वाद देती है। तो बहुत सारे निर्णय हमारे हाथ में नहीं होते हैं, वो जनता के हाथ में होते हैं।